रेडियो खांची 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
यशपाल की कहानी करवा का व्रत का भाग एक हम सुन चुके हैं। आइए सुनते हैं उसका अगला भाग। लाजो को पड़ोसिनों की पुकार सुनाई पड़ी। वे उसे बुलाने आई थी। करवा चौथ का व्रत होने के कारण सभी स्त्रियाँ उपवास करके भी प्रसन्न थीं। आज करवे के कारण नित्य की तरह दोपहर के समय सीने पिरोने, काढ़ने बुनने का काम नहीं किया जा सकता था। करवे के दिन सुई, सलाई और चरखा नहीं छुआ जाता। तो काम काज की छुट्टी थी और विनोद के लिए ताश या जुए की बैठक जमाने का उपक्रम हो रहा था। वे लाजो को भी उसी के लिए बुलाने आई थी। सिर दर्द और मन के दुख के कारण लाजो जा नहीं सकी। सिर दर्द और वदन टूटने की बात कहकर वह टाल गई और फिर सोचने लगी, ये सब तो सुबह सरगी खाए हुए हैं, जान तो मेरी ही निकल रही है। फिर अपने दुखी जीवन के कारण मर जाने का ख्याल आया और कल्पना करने लगी कि करवा चौथ के दिन उपवास किए किए मर जाएँ तो इस पुण्य से ज़रूर ही यही पति अगले जन्म में मिले। लाजो की कल्पना बावली हो उठी। वह सोचने लगी, मैं मर जाऊँ तो इनका क्या है, और ब्याह कर लेंगे। जो आएगी वह भी करवा चौथ का व्रत करेगी। अगले जन्म में दोनों का इन्हीं से ब्याह होगा। हम सौतें बनेंगी। सौत का ख्याल उसे और भी बुरा लगा। फिर अपने आप समाधान हो गया। नहीं, पहले मुझसे ब्याह होगा, मैं मर जाऊँगी तो दूसरी से होगा। अपने उपवास के इतने भयंकर परिणाम की चिंता में मन अधीर हो उठा। भूख अलग व्याकुल किए हुए थी। उसने सोचा, क्यों मैं अपना अगला जन्म क्यों बर्बाद करूँ? भूख के कारण शरीर निढाल होने पर भी खाने को मन नहीं हो रहा था, परंतु उपवास के परिणाम की कल्पना से मन क्रोध से जल उठा। वह उठ खड़ी हुई। कन्हैया लाल के लिए उसने सुबह जो खाना बनाया था, उसमें से बची दो रोटियाँ कटोरदान में पड़ी थीं। लाजो उठी और उपवास के फल से बचने के लिए उसने मन को वश में कर एक रोटी रूखी ही खा ली और एक गिलास पानी पीकर फिर लेट गई। मन बहुत खिन्न था। कभी सोचती, यह मैंने क्या किया, व्रत तोड़ दिया। कभी सोचती, ठीक ही तो किया, अपना अगला जन्म क्यों बर्बाद करूँ। ऐसे ही पड़े पड़े झपकी आ गई। कमरे के किवाड़ पर धम धम सुनकर लाजो ने देखा, रोशनदान से प्रकाश की जगह अंधकार भीतर आ रहा था। समझ गई, दफ्तर से लौटे हैं। उसने किवाड़ खोले और चुपचाप एक ओर हट गई। कन्हैयालाल ने क्रोध से उसकी ओर देखा। अभी तक पारा नहीं उतरा? मालूम होता है झाड़े बिना नहीं उतरेगा। लाजो के दुखे हुए दिल पर और चोट पड़ी और पीड़ा क्रोध में बदल गई। कुछ उत्तर न देकर वह घूमकर फिर दीवार के सहारे फर्श पर बैठ गई। कन्हैयालाल का गुस्सा भी उबल पड़ा। यह अकड़ है, आज तुझे ठीक कर ही दूँ, उसने कहा और लाजो को बांह से पकड़कर खींचकर गिराते हुए दो थप्पड़ पूरे हाथ के ज़ोर से ताबड़तोड़ जड़ दिए और हाँफते हुए लात उठाकर कहा, और मिजाज दिखाएगी, खड़ी हो सीधी। लाजो का क्रोध भी सीमा पार कर चुका था। खींची जाने पर भी फर्श से उठी नहीं और मार खाने के लिए तैयार हो उसने चिल्लाकर कहा, मार ले मार ले, जान से मार डाल, पीछा छूटे, आज ही तो मारेगा। मैंने कौन सा व्रत रखा है तेरे लिए जो जन्म जन्म मार खाऊँगी? मार मार डाल। कन्हैयालाल का लात मारने के लिए उठा पाँव अधर में ही रुक गया। लाजो का हाथ उसके हाथ से छूट गया। वह स्तब्ध रह गया। मुँह में आई गाली भी मुँह में ही रह गई। ऐसे जान पड़ा कि अंधेरे में कुत्ते के धोखे से जिस जानवर को मार बैठा था, उसकी गुर्राहट से जाना कि वह शेर था। पर लाजो को डांट और मार सकने का अधिकार एक भ्रम ही था। कुछ क्षण वह हाँफता हुआ खड़ा रहा और सोचता रहा। फिर खाट पर बैठकर चिंता में डूब गया। लाजो फर्श पर पड़ी रो रही थी। उस ओर देखने का साहस कन्हैयालाल को न हो रहा था। वह उठा और बाहर चला गया। लाजो फर्श पर पड़ी फूट फूट कर रोती रही। जब घंटे भर रो चुकी तो उठी। चूल्हा जलाकर कम से कम कन्हैया के लिए खाना तो बनाना ही था। बड़े बेमन से उसने खाना बनाया। बना चुकी तब भी कन्हैया लाल लौटा नहीं था। लाजो ने खाना ढक दिया और कमरे के किवाड़ उड़काकर फिर से फर्श पर लेट गई। यही सोच रही थी कि क्या मुसीबत है यह ज़िंदगी। यही झेलना था तो पैदा ही क्यों हुई थी? मैंने किया क्या था जो मारने लगे? किवाड़ों के खुलने का शब्द सुनाई दिया। वह उठने के लिए आंसुओं से भीगे चेहरे को आंचल से पोंछने लगी। कन्हैयालाल ने आते ही एक नज़र उसकी ओर डाली। उसे पुकारे बिना ही वह दीवार के साथ बिछी चटाई पर चुपचाप बैठ गया। कन्हैयालाल का ऐसे चुप बैठ जाना नई बात थी।
पर लाजो गुस्से में कुछ न बोल पाई, रसोई में चली गई। आसन डाल, थाली कटोरी रख, खाना परोस दिया और लोटे में पानी लेकर हाथ धुलाने के लिए खड़ी थी। जब पाँच मिनट हो गए और कन्हैयालाल नहीं आया तो उसे पुकारना ही पड़ा। खाना परस दिया है। कन्हैयालाल आया तो हाथ नल से धोकर झाड़ते हुए भीतर आया। अब तक हाथ धुलाने के लिए लाजो ही उठकर पानी देती थी। कन्हैयालाल दो ही रोटी खाकर उठ गया। लाजो और देने लगी तो उसने कह दिया, बस हो गया, और नहीं चाहिए। कन्हैयालाल खाकर उठा तो रोज की तरह हाथ धुलाने के लिए न कहकर नल की ओर चला गया। लाजो मन मारकर स्वयं खाने बैठी तो देखा कि कद्दू की तरकारी बिल्कुल कड़वी हो रही थी। मन की अवस्था ठीक न होने से हल्दी नमक दो बार पड़ गया था। बड़ी लज्जा अनुभव हुई। हाय, इन्होंने कुछ कहा भी नहीं। यह तो जरा कम ज़्यादा हो जाने पर डांट देते थे। लाजो से दुख में खाया नहीं गया। यूँ ही कुल्ला डालकर हाथ धोकर इधर आई कि बिस्तर ठीक कर दे, चौका बाद में समेट लेगी। देखा तो कन्हैयालाल स्वयं ही बिस्तर झाड़ कर बिछा रहा था। लाजो जिस दिन से इस घर में आई थी, ऐसा कभी नहीं हुआ था। लाजो ने शर्मा कर कहा, मैं आ गई, रहने दो, किए देती हूँ। और पति के हाथ से दरी चादर पकड़ ली। लाजो बिस्तर ठीक करने लगी तो कन्हैयालाल दूसरी ओर से मदद करता रहा। फिर लाजो को संबोधित किया, तुमने कुछ खाया नहीं? कद्दू में नमक ज़्यादा हो गया है। सुबह और पिछली रात भी तुमने कुछ नहीं खाया था। ठहरो, मैं तुम्हारे लिए दूध ले आता हूँ। लाजो के प्रति इतनी चिंता कन्हैयालाल ने कभी नहीं दिखाई थी। ज़रूरत ही नहीं समझी थी। लाजो को उसने अपनी चीज़ समझा था। आज वह ऐसी बातें कर रहा था जैसे लाजो भी इंसान हो। उसका भी ख्याल किया जाना चाहिए। लाजो को शर्म तो आ रही थी, पर अच्छा भी लग रहा था। उसी रात से कन्हैयालाल के व्यवहार में एक नरमी सी आ गई। कड़े बोल की तो बात ही क्या, बल्कि एक झिझक सी हर बात में, जैसे लाजो की किसी बात के बुरा मान जाने की या नाराज़ हो जाने की आशंका हो। कोई काम अधूरा देखता तो स्वयं करने लगता। लाजो को मलेरिया बुखार आ गया था तो उसने उसे चौके के समीप नहीं जाने दिया। बर्तन भी खुद साफ़ कर लिए। कई दिन तो लाजो को बड़ी उलझन और शर्म मालूम हुई, पर फिर पति पर और अधिक प्यार आने लगा। जहाँ तक बन पड़ता घर का काम उसे नहीं करने देती। प्यार से डांट देती, यह काम करते मर्द अच्छे नहीं लगते। उन लोगों का जीवन कुछ दूसरी ही तरह का हो गया। लाजो खाने के लिए पुकारती तो कन्हैया जिद करता, तुम सब बना लो, फिर एक साथ बैठकर खाएँगे। कन्हैया पहले कोई पत्रिका या पुस्तक लाता था तो अकेला ही मन ही मन पढ़ा करता था। अब लाजो को सुनाकर पढ़ने लगा। यह भी पूछ लेता, तुम्हें नींद तो नहीं आ रही? साल बीतते मालूम न हुआ, फिर करवा चौथ का व्रत आया।
जाने क्यों लाजो के भाई का मनी ऑर्डर करवे के लिए न पहुंच पाया था। करवा चौथ से पहले दिन कन्हैयालाल दफ्तर जा रहा था। लाजो ने खिन्नता और लज्जा से कहा, भैया करवा भेजना शायद भूल गए। कन्हैयालाल ने सांत्वना के स्वर में कहा तो क्या हुआ? उन्होंने ज़रूर भेजा होगा। डाक खाने वालों का हाल आजकल बहुत बुरा है। शायद आज आ जाए या और दो दिन बाद आए। डाकखाने वाले आजकल मनी ऑर्डर में पंद्रह पंद्रह दिन लगा देते हैं। तुम व्रत उपवास के झगड़े में मत पड़ना, तबीयत खराब हो जाती है। यूं कुछ मंगाना ही है तो बता दो, लेते आएंगे। पर व्रत उपवास से होता क्या है, सब ढकोसले हैं। वाह, यह कैसे हो सकता है? हम तो जरूर रखेंगे व्रत। भैया ने करवा नहीं भेजा, न सही। बात तो व्रत की है, करवे की थोड़े ही है, लाजो ने बेपरवाही से कहा। संध्या समय कन्हैयालाल आया तो रुमाल में बंधी छोटी गांठ लाजो को थमाकर बोला, लो फेनी तो मैं ले आया हूं, पर व्रत व्रत के झगड़े में नहीं पड़ना। लाजो ने मुस्कुराकर रुमाल लेकर अलमारी में रख दिया। अगले दिन लाजो ने समय पर खाना तैयार कर कन्हैया को रसोई में पुकारा, आओ खाना परोस दिया है। कन्हैया ने जाकर देखा, खाना एक ही आदमी के लिए परोसा था। और तुम? उसने लाजो की ओर देखा। वाह, मेरा तो व्रत है। सुबह सरगी भी खा ली, तुम अभी सो ही रहे थे, लाजो ने मुस्कुराकर प्यार से बताया। यह बात तो लो, हमारा भी व्रत रहा। आसन से उठते हुए कन्हैया लाल ने कहा। लाजो ने पति का हाथ पकड़कर रोकते हुए समझाया, क्या पागल हो, कहीं मर्द भी करवा चौथ का व्रत रखते हैं? तुमने सरगी कहाँ खाई? नहीं नहीं, यह कैसे हो सकता है? कन्हैया नहीं माना। तुम्हें अगले जन्म में मेरी जरूरत है तो क्या मुझे तुम्हारी नहीं है? या तुम भी व्रत न रखो आज? लाजो पति की ओर कातर आंखों से देखती हार मान गई। पति के उपवास में ही दफ्तर जाने पर उसका हृदय गर्व से फूला नहीं समा रहा था। धन्यवाद।